Omicron variant SARS CoV two virus का एक म्यूटेंट वेरिएंट है और डेल्टा वेरिएंट से डेफिनेटली बहुत अलग है। सेकेंड वेव में हम देख रहे थे कि डेल्टा वेरिएंट बहुत हावी हो गया था पूरे india पे एंड कहा जा रहा था कि डेल्टा वेरिएंट में एक स्पाइक प्रोटीन पे म्यूटेशन है के वन फोर सेवन का, जिसकी वजह से उसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित किया गया डब्ल्यू एच ओ ने। अब इससे पहले कि हम आगे बढ़े, वेरिएंट ऑफ कंसर्न वो वायरस होता है जो बहुत तेजी से फैलता है पूरी पॉपुलेशन में और इम्यूनिटी को भी इवेट कर देता है और काफी जो कन्वेंशनल लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है वो उस वायरस पे काम नहीं करते। तब डब्ल्यू एच ओ उस वायरस को एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित करता है। और इस बार हमने देखा गया कि 24 नवंबर 2021 को साउथ अफ्रीका में ओमिक्रोन नाम का वेरिएंट पाया गया, जिसको भी डब्ल्यू एच ओ ने एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित किया। अब डिफरेंस ये है कि दोनों हैं तो वेरिएंट कोरोना वायरस के, लेकिन ओमिक्रोन में 50 से भी ज्यादा म्यूटेशंस हैं और कहा जाता है कि ओमिक्रोन के स्पाइक प्रोटीन में लगभग 30 म्यूटेशंस हैं। अब स्पाइक प्रोटीन वायरस का वो हिस्सा होता है जो जाके ह्यूमन सेल को अटैच कर लेता है। अब क्योंकि उसमें इतने सारे म्यूटेशंस हैं तो उसका ह्यूमन सेल पे अटैक करना बहुत आसान है, उसकी एंट्री करना बहुत आसान है। तो it is like 5 times easily transmissible than the delta variant. मतलब जहां पे हम देख रहे थे कि डेल्टा वेरिएंट का एक पेशेंट 3 लोगों को इन्फेक्ट कर रहा था, बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ओमिक्रोन वेरिएंट का पेशेंट 10 लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है। अब आप ये सोचिए वो 10 लोग आगे जाके 10 को और इन्फेक्ट करेंगे तो कितनी तेजी से ये पूरी पॉपुलेशन में ये इन्फेक्शन फैल रहा है। जहां तक अगर हम डेल्टा से कंपेयर करें तो सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि ओमिक्रोन बहुत जल्दी इन्फेक्ट कर रहा है, मतलब 5 टाइम्स ज्यादा तेजी से इन्फेक्ट कर रहा है। और जहां तक हम प्रिकॉशंस की बात करते हैं तो प्रिकॉशंस जो पहले इन्फेक्शन में हम ले रहे थे इस बार, इस बार भी हमको वही लेने हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो डिजीज ओमिक्रोन इस टाइम कॉज कर रहा है वो इतना सीरियस नहीं है। क्यों सीरियस नहीं है? क्योंकि डेल्टा वेरिएंट जो था सबसे पहले लंग्स पे अटैक कर रहा था, लंग्स को डैमेज कर रहा था। आपको याद होगा सेकेंड वेव में सब लोग इतना सीटी स्कैन करा रहे थे, इतना एक्सरेज करा रहे थे। क्यों करा रहे थे? कि सबसे पहले हमें मालूम चल जाए कि लंग्स को कितना इन्वॉल्व कर लिया वायरस ने, कितना डैमेज कर दिया। सीटी स्कोर चल रहे थे यहाँ से वहां से कि पता करो कि कितना डैमेज है लंग्स में। इस बार ओमिक्रोन जो है लंग्स को डैमेज नहीं कर रहा है, लंग्स पे इफेक्ट नहीं कर रहा है। ओमिक्रोन इस बार अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट कर रहा है, यानी कि आपके नोज को, आपके थ्रोट को, नेसोफैरिंक्स को। तो उसका जो टारगेट है इस टाइम डिफरेंट है, इसीलिए अब हम देख रहे हैं कि रेट ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन भी कम है इस बार।
और ऑक्सीजन की जो हाहाकार मच गई थी पुरानी वेव में, इस बार थैंकफुली ऐसा कुछ भी नहीं है। लास्ट टाइम क्या क्या हो रहा था, ब्लैक फंगस का भी था दौर था, स्टीरॉइड्स बहुत अग्रेसिवली यूज कर रहे थे। इस time rate of hospitalisation, number of deaths भी कम है, लेकिन बस यही फर्क है कि ट्रांसमिसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, यानी एक दो दिन में ही इन्फेक्शन कैच कर रहा है, सिम्टम्स बहुत जल्दी आ रहे हैं। डेल्टा में क्या था कि पहले आपको हल्का फीवर आएगा, फिर स्टेप बाय स्टेप फीवर बढ़ेगा, तो चौथे या पांचवें दिन आपके पूरे सिम्टम्स बिल्कुल एस्टैब्लिश हो जाएंगे। लेकिन ओमिक्रोन में क्या हो रहा है कि पहले दिन ही हाई ग्रेड फीवर आ रहा है, पहले दो दिन में ही पेशेंट की हालत खराब हो रही है, हाई ग्रेड फीवर है, बॉडी एक है, नेसल कंजेशन है, स्क्रैची थ्रोट है, उसको लगता है कि गले में कुछ अटक गया, खुजली हो रही है और बहुत ज्यादा वीकनेस है, फिर वो जाके कॉफ में परिवर्तित हो रहा है। तो ये सिलसिला ओमिक्रोन में हम डे वन को बहुत ज्यादा सिम्टम्स देखते हैं और डे फोर डे फाइव तक वो खत्म हो रहा है। ये डिफरेंस है। प्रिकॉशन सबसे मेरे मेरे नजर में सबसे इंपॉर्टेंट प्रिकॉशन है सोशल डिस्टेंसिंग। इसका कोई तोड़ ही नहीं है, चाहे आप वैक्सीनेटेड हो या वैक्सीनेटेड नहीं हो, चाहे आपने डबल मास्क <laughs> पहना हो, सिंगल मास्क पहना हो, ओमिक्रोन किसी को नहीं छोड़ रहा है, ओमिक्रोन सबको इन्फेक्ट कर रहा है। तो सबसे बढ़िया उपाय है कि आप अवॉइड करें बाहर जाना जब तक आपको जरूरत नहीं हो, आप अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें, ट्रैवलिंग अवॉइड करें, आप भीड़ भाड़ वाली जगह नहीं जाएं। और तीसरी बात, वैक्सीन जल्द से जल्द लगाएं। अब तो 10 जनवरी से भारत सरकार ने बूस्टर डोज का भी परमिशन दे दी है 60 प्लस को और medical हेल्थ वर्कर्स को, तो बूस्टर के लिए हमें जाना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि india में पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, अभी भी बहुत सारे लोग हैं जिनको वैक्सीन का सेकेंड डोज भी नहीं मिला है। तो पहले तो अपना कोर्स पूरा करें वैक्सीन का, उसके बाद आप तैयार रहेंगे लड़ने के लिए। मेन सिम्टम्स ओमिक्रोन के इस टाइम है high grade fever, followed by body ache, weakness, malaise, nasal congestion, runny nose and scratchy throat, और थोड़े दिन बाद आपको फिर कॉफ भी शुरू हो जाता है। ये आपके मेन सिम्टम्स हैं। कुछ लोगों को, मतलब बहुत कम परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन को लॉस ऑफ स्मेल और लॉस ऑफ टेस्ट है, जो कि लास्ट टाइम सेकेंड वेव में बहुत ज्यादा कॉमन था, इस टाइम हमें इतना कॉमनली देखने को नहीं मिल रहा है। और uh, कुछ पेशेंट्स को एब्डोमिनल पेन और डायरिया है, which was very common in second wave, right now इतना कॉमन नहीं है। लेकिन मेन कॉमन सिम्टम्स है fever, body ache, malaise, weakness, nasal congestion, scratchy throat and cough. आमतौर पे हम पेशेंट्स में इस टाइम क्या देख रहे हैं, लॉस ऑफ स्मेल और लॉस ऑफ टेस्ट सबको नहीं हो रहा है। आप ये समझ लीजिए ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट लोगों को हो रहा है, सबको नहीं हो रहा है। जो मैंने आपको सिम्टम्स बताए वो मेजोरिटी को सिम्टम्स हो रहे हैं। और लास्ट टाइम सेकेंड वेव में ये सिम्टम जो लॉस ऑफ टेस्ट और लॉस ऑफ स्मेल का था बहुत कॉमन था, इस टाइम इतना कॉमन नहीं है।
दूसरी बात, सिम्टम्स जो होते हैं पेशेंट की इम्यूनिटी पे भी डिपेंड करते हैं। किसी की इम्यूनिटी कम होती है तो उसको बहुत अग्रेसिव सिम्टम्स होते हैं, किसी की इम्यूनिटी अच्छी होती है उसके सिम्टम्स इतने अच्छे नहीं, इतने तेज नहीं होते, थोड़े हल्के सिम्टम्स होते हैं। तो it depends on patient to patient. लेकिन जो हम बात करते हैं कॉमन क्लिनिकल सिनेरियो की बात करते हैं कि मेजोरिटी हमें क्या देखने को मिल रहा है, तो मेजोरिटी में तो ये वाले सिम्टम नहीं है कि loss of smell, loss of taste है, ना कि डायरिया है, ना कि एब्डोमिनल पेन है। ओमिक्रोन का इन्फेक्शन बहुत तेजी से फैल रहा है आपस में और एक ओमिक्रोन का पेशेंट 10 लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है। तो डेफिनेटली जहां आपका कोविड टेस्ट पॉजिटिव आता है, आपको सबसे पहले अपने आप को आइसोलेट करना है और स्ट्रिक्ट आइसोलेशन, हम डॉक्टर्स कह रहे हैं कि स्ट्रिक्ट आइसोलेशन, यहाँ तक कि सीडीसी जो centre of communicable disease America में है वो भी ये कहती है कि 5 डेज का तो आपको स्ट्रिक्ट आइसोलेशन चाहिए ही चाहिए, लेकिन उसके बाद 5 दिन आपको घर में रहना ही है। तो कुल मिला के 10 डेज का डेफिनेट आइसोलेशन है, उससे, उससे कम तो हम आपको सजेस्ट नहीं करेंगे। 10 डेज बाद अगर आप बेहतर महसूस करते हैं, आपके सारे सिम्टम्स चले जाते हैं, तो आपको बाहर तभी निकलना है जब आपका कोविड नेगेटिव टेस्ट आ जाए। ये नहीं कि आपने टेस्ट नहीं कराया और आप बेफिक्र होकर बाहर निकल गए, नहीं। हालांकि अच्छी बात यह है कि डे 7, डे 8 के बाद आप इन्फेक्टिव नहीं रहते हैं, तब तक आपके अंदर वायरस का लोड जा चुका होता है और डे 10 के बाद तो आप किसी को इन्फेक्शन कर भी नहीं सकते। लेकिन बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं जो एसिम्टोमेटिक रह जाते हैं, उनका हमें पता नहीं चलता, उनके सिम्टम्स एक आध दिन के आते हैं फिर बिल्कुल सही हो जाते हैं। तो हम यही एडवाइस करते हैं कि 10 दिन आपको अपने आप को घर में रखना है, 10 दिन बाद आप एक कोविड टेस्ट रिपीट कराइए, भले आप अपना कार्ड टेस्ट कर लीजिए या आरटीपीसीआर कराइए, एंड जब वो नेगेटिव आए तब आप बाहर जाइए। हम पेशेंट से यही कहते हैं कि जब आप कोविड पॉजिटिव हो जाते हैं तो आपको अपने दो, दो से 3 पैरामीटर्स रेगुलर चेक करने हैं। आपके घर में एक पल्स ऑक्सीमीटर होना चाहिए। नंबर 1, अपना ऑक्सीजन सैचुरेशन हर 2 घंटे में मेजर करना है, अपना हार्ट रेट हर 2 घंटे में मेजर करना है। तीसरी बात, आपको अपना फीवर चेक करते रहना है दिन में कम से कम 3-4 बार कि आपको फीवर कितना है। चौथी बात, आपको अपना रेस्पिरेटरी रेट चेक करना है दिन में कम से कम 3-4 बार। अगर आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन 92 आ जाता है तो आपको अलार्म बजा देना है अपने घर में कि मुझे हॉस्पिटल ले जाओ, मुझे घर में मत रखो। अगर आपका ऑक्सीजन ड्रॉप हो रहा है, 92 आ रहा है, तो इसका मतलब आपके लंग्स तक वायरस का इफेक्ट पहुंच रहा है और आपके लंग्स वीक हो रहे हैं। दूसरा, अगर आपका फीवर कम नहीं हो रहा, पहले 3 दिन में आप दवाई खा रहे हो लेकिन आपका फीवर कम नहीं हो रहा, 100 हो गया, 101, 102 बढ़ता जा रहा है, तो ये डेंजर साइन है, यानी कि फिर आपकी हालत बिगड़ने वाली है, आपका फीवर। और ये हमको पहले 3 दिन में ही पता चल जाता है, 3 से 4 दिन में। अगर आपका फीवर कम नहीं हो रहा तो आपको हॉस्पिटल एडमिट होना है।
तीसरी बात, रेस्पिरेटरी रेट बहुत इंपॉर्टेंट है मेजर करना। एक नॉर्मल इंसान का रेस्पिरेटरी रेट 16 से 20 टाइम्स पर मिनट होता है। रेस्पिरेटरी रेट वो चीज है कि हम एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, यानी आप सांस भी लीजिए और सांस भी छोड़िए, इसको हम एक मानेंगे। तो एक मिनट में आप ये कितनी बार कर रहे हैं, एक एवरेज इंसान का 16 से 20 टाइम्स पर मिनट होता है। अगर ये 24 से बढ़ जाता है, अगर आपका रेस्पिरेटरी रेट 24 टाइम्स पर मिनट बढ़ जाता है, तो इसका मतलब इन्फेक्शन आपके लंग्स तक फैल रहा है, आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। चौथी बात, आमतौर पे अगर फीवर आ रहा है तो इट इज वेरी natural कि हार्ट रेट आपका बढ़ेगा। नॉर्मल इंसान का हार्ट रेट कितना होता है? 70 टू 72 एवरेज, किसी किसी का 80 भी होता है, किसी किसी का 60 भी होता है, depending on hormones and everything. लेकिन अगर आपका हार्ट रेट 120 से ऊपर जा रहा है तो फिर आप डॉक्टर के पास जाइए। अगर आपके सारे पैरामीटर्स अच्छे चल रहे हैं शुरू के 4-5 दिन तक, तो फिर आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप घर बैठे ही कम दवाइयों में होम आइसोलेशन से बिल्कुल सही हो सकते हैं। तो पैनिक करने की बात नहीं है, हमें बस थोड़ा सा कॉशियस रहने की बात है और कोई बात नहीं है। लेकिन इस टाइम ये सब नहीं हो रहा है होपफुली। जैसे कि हमने देखा लास्ट टाइम सेकेंड वेव में 40% हॉस्पिटलाइजेशन हो रहे थे, इस टाइम सिर्फ 20% हॉस्पिटलाइजेशन है। बट प्रॉब्लम क्या है कि india की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है कि अगर 20% भी हॉस्पिटलाइजेशन हो रहे हैं तो भी हमारे लिए बहुत है। हमारे medical इंफ्रास्ट्रक्चर पे लोड बहुत पड़ता है। तो इसीलिए आपको पहले के फोर टू फाइव, पहले के डे वन से डे फाइव तक आपको अपने आप को वॉच करना है। ये तो आपको तय कर लीजिए, ये आपका होमवर्क है कि जहां आप पॉजिटिव आ गए हैं डे वन टू डे फाइव का आपका होमवर्क है कि आप अपना ऑक्सीजन, अपना हार्ट रेट, अपना फीवर, अपना पल्स रेट खुद अपने आप मेजर करते रहें, लिखते रहें, वो आपके लिए अच्छा होगा। वैक्सीनेशन होने का मतलब ये नहीं है कि आपको एक सुरक्षा कवच मिल रहा है कोरोना से, नहीं, ऐसा कोई सुरक्षा कवच नहीं होता। आपको कोरोना से बचने का कोई सुरक्षा कवच नहीं है, कोई गारंटी नहीं है कि आपको कोरोना नहीं होगा। सुरक्षा कवच, कवच किस चीज का मिल रहा है आपको वैक्सीनेशन होने से? इस चीज का मिल रहा है कि आपको सीरियस इलनेस नहीं होगा। इस चीज का सुरक्षा कवच मिल रहा है कि आप हॉस्पिटल नहीं दौड़ोगे, मोटे-मोटे हॉस्पिटल के बिल नहीं बनेंगे आपके, कम पैसों में कम दवाइयों में आप सही हो जाओगे। इस बात का सुरक्षा कवच है वैक्सीनेशन का। आपको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसीलिए वैक्सीनेशन इंपॉर्टेंट है। अब वैक्सीनेशन का मेन एम क्या होता है कि आपके अंदर एक एंटीबॉडीज की आर्मी, एक पूरी सेना तैयार रहती है आपके अंदर एंटीबॉडीज की। जहां पे वो कोविड इन्फेक्शन अटैक करता है वहां पे सारी एंटीबॉडीज एक्टिव हो जाती हैं और आप उससे लड़ना शुरू कर देती हैं, तो आपके बॉडी के अंदर डैमेज को रोकती हैं। ये इंपॉर्टेंस है वैक्सीनेशन का। ये नहीं कि मुझे कोरोना नहीं होगा, नहीं नहीं नहीं, कोरोना तो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, कोई एश्योरेंस, कोई गारंटी नहीं है, इसका कोई परसेंटेज नहीं है। हाँ, इतना हम जरूर कह सकते हैं कि आपको सीरियस इलनेस से प्रोटेक्शन है, हॉस्पिटलाइजेशन से प्रोटेक्शन है, ऑक्सीजन से प्रोटेक्शन है, इतना हम कह सकते हैं।
Centre for communicable disease एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो ये सारे प्रोटोकॉल्स बनाती है कि आपको कब अपने आप को टेस्ट कराना है, कब आइसोलेट करना है, और उन्होंने ही सारे प्रोटोकॉल्स बना के डब्ल्यू एच ओ से बात करके पूरी दुनिया में सर्कुलेट कर रहे हैं। तो उसके आधार पे मैं आपको बता रही हूँ जो कि बहुत वैलिड है। अगर आप किसी कोरोना पॉजिटिव पेशेंट के कांटेक्ट में आ जाते हैं, उसमें एक डिफरेंस है कि आप क्लोज कांटेक्ट में हैं या आप बहुत दूर के कांटेक्ट में हैं। क्लोज कांटेक्ट हम कब मानते हैं? जब आप 24 घंटे उस पेशेंट के साथ बिता लेते हैं, इसको हम क्लोज कांटेक्ट मानते हैं। या आप 6 फीट से कम की दूरी पर उनके साथ 15 मिनट बिता देते हैं, तब आपको इन्फेक्शन होने का चांस है। अगर आप उनसे 6 फीट से ज्यादा की दूरी पर 10 मिनट बात करके जाते हैं तो आपको इन्फेक्शन होने का चांस नहीं है। तो पहले तो आप डिफाइन करिए कितने क्लोज कांटेक्ट में है। अब मार-, मार्केट हम गए, ऐसे तो हम रैंडम लोगों के कांटेक्ट में आ रहे हैं, ऐसे तो हम टेस्ट कराने को नहीं बोलेंगे, लेकिन आप किसी स्पेसिफिक पेशेंट से मिले, आपका दोस्त है, आप उसको देखने चले गए, या आपके घर में कोई कोरोना पॉजिटिव हो गया, आप उसकी देख रेख कर रहे हैं, तो आप तो क्लोज कांटेक्ट में आए उसके। तो दो पैरामीटर्स को हम क्लोज कांटेक्ट मानते हैं कि या तो 6 फीट से कम की दूरी पर आपने उस पेशेंट के साथ 15 मिनट बिताए हो, या 24 घंटे आप उस पेशेंट के साथ रहे हो, तो आप सस्पेक्ट करिए कि आपको कोरोना होने का चांस है। अब कैसे पता चले, आपको कोई सिम्टम भी नहीं है लेकिन हमें डर लग रहा है कि हमें कोरोना हो सकता है, तो 5 दिन आपको वेट एंड वॉच करना है। 5 दिन आप अपने सिम्टम्स को चेक करिए कि आप बीमार तो नहीं पड़ रहे, आपको फीवर तो नहीं हो रहा, अनहेल्दी फीलिंग तो नहीं लग रही है। अगर 5 दिन में आपके सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं तो आप बिल्कुल जाइए अपना आरटीपीसीआर करा लीजिए। अगर 5 दिन में आपके सिम्टम्स नहीं भी आते हैं, आप बिल्कुल एसिम्टोमेटिक रहते हैं, फिट एंड फाइन, तो फिर हमारा प्रोटोकॉल है कि डे 7 पे एक अपना कोविड टेस्ट करा लीजिए। डे 5 पे नहीं, डे 7 पे एक हफ्ता जाने दीजिए। डे 7 पे या तो आप एक आरटीपीसीआर करा सकते हैं या एक कार्ड टेस्ट करा लीजिए। अगर आपका वो नेगेटिव आता है then you are free to roam around with masking definitely.